શાન્તમ ગ્રુપ દ્વારા વેસુ ખાતે આવેલ શાંતમ કોમ્પ્લેક્સ ઓડિટોરિયમ ખાતે રિશ્તો કે ઉપવન નામનું ભવ્ય કાર્યક્રમનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું. શાન્તમ ગ્રુપ દ્વારા વેસુ ખાતે આવેલ શાંતમ કોમ્પ્લેક્સ ઓડિટોરિયમ ખાતે આજરોજ રિશ્તો કે ઉપવન કાર્યક્રમની ભવ્ય ઉજવણી કરવામાં આવી હતી, જેમાં ત્રણ અલગ અલગ સબ્જેક્ટના મોટિવેટર હાજર રહ્યા હતા અને એકસો પચીસથી પણ વધુ કપલને પરિવાર સાથે કઈ રીતે રહેવું તેનું મહત્વ સમજાવ્યું હતું અને કઈ નાની નાની વાતોને ધ્યાનમાં રાખી પરિવાર સાથે રહેવું જોઈએ તેનું પણ મહત્વ સમજાવ્યું હતું. આ અંગે વધુ માહિતી AB NEWS ચેનલને આપી હતી.
आपका नाम?
राजेश कोठारी।
जी सर, आज जो कार्यक्रम हुआ था उसके बारे में क्या कहोगे आप?
रिश्ते के उपवन कार्यक्रम श्रीमान रामानंद जी काबरा के तत्वाधान में आज तीन मोटिवेटर की टीम आके जो यहाँ पे खुशहाली बांटी है, वो खुशहाली अभी अभूतपूर्व है। और आने वाले समय में इस टाइप के कार्यक्रमों में से समाज में और एक जागृति फैलने वाली है कि इन मोटिवेटर छोटी-छोटी बातों को अगर ध्यान दे के परिवार में ली जाए, जैसे बताया गया है आप कम्युनिकेशन वगैरह, ये अगर थोड़ी सी बात पर अगर ध्यान दे तो परिवार बहुत आगे जा सकता है, बहुत सकारात्मकता में जी सकता है।
जी सर, आज कितने लोग इस कार्यक्रम में जुड़े थे?
इसके अंदर हमारा 125 मेंबर का लक्ष्य था, वो हमने लक्ष्य पूरा किया 125 कपल का। और आगे हमने इसमें एंट्री भी लेनी बंद कर दी, वहाँ पे करीब सवा दो सौ कपल की उम्मीद थी यहाँ पे।
क्या चाह रहे हो आगे आने वाले दिनों में कि वापस ऐसा हो?
आने वाले समय में हम तो चाहते हैं कि इस, जिस तरीके से आज ये रिश्ते के उपवन श्रीमान रामानंद जी काबरा ने जो पेश करवाया है, ऐसे कार्यक्रम यहाँ होते रहे, समाज में जागृति फैलती रहे, सोसाइटियों में अलग अलग तरह की जागृति आए, परिवार में खुशहाली आए।
योगेश बिरला, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ और इस संस्था से पिछले नौ साल से जुड़ा हुआ हूँ। पूरे इंडिया में जो हमारी सीरीज़ चलती है, इसमें हमारे पास नाइन स्पीकर्स है, नौ स्पीकर का पूरा पैनल बना हुआ है जो अपने अपने सब्जेक्ट के एक्सपर्ट हैं। जैसे नींव का निर्माण है, चाहे फ्यूचर ओरिएंटेशन है, चाहे रिश्तों का उपवन है। इसमें हमारे पास साइकोलॉजिस्ट है, डॉक्टर्स अवेलेबल है, माइंड ब्रेन मैपिंग वाले डॉक्टर्स अवेलेबल है। तो हम जगह की उपयोगिता के हिसाब से, जैसे आज यहाँ शांतम ग्रुप है, इनका शांतम ग्रुप में बहुत सारे वृद्ध लोग भी हैं और बहुत युवा पीढ़ी भी है। तो we have a mixture of three different different speakers. सारे स्पीकर मिलके एक ही बात कहते हैं कि आज की डेट में हम सारी सुविधाएं कमा लेते हैं, पैसा कमा लेते हैं, धन और विलासिता सब कमा लेते हैं, पर कमा के उसको रिश्तों की डेफिनेशन में एंजॉय कैसे करना, ये तकनीक पुरातन परिवार की जो संयुक्त परिवार की तकनीक थी, हम भूलते जा रहे हैं, क्योंकि हम एकल परिवार, न्यूक्लियर फैमिली हमारी हो गई है। हम वापस आज आप देखेंगे ऑडिटोरियम में 125 कपल बैठे हैं, तो करीब 250 लोगों का वापस संयुक्त परिवार हमने बनाया है और सात से साढ़े सात घंटे का पूरा वो संयुक्त परिवार डिस्कशन करके हम उनको एक नए विचार, एक नई नींव का निर्माण करके उन करीब 125 परिवारों का जीवन सुधारने में सहयोगी बन रहे हैं।
आपका नाम?
रामानंद काबरा।
जी सर, आज कौन सा कार्यक्रम?
था और कौन सी जगह था?
हम लोग अभी जोधपुर से आए हैं और शांतम सूरत के अंदर हमारे एक प्रोग्राम है जिसका नाम है रिश्तों का उपवन। हम लोगों की एक संस्था है जिसका नाम है All India Maharishi Centre for Excellence, जिसके अंदर हम पूरे इंडिया लेवल पर हम इस तरह के प्रोग्राम चलाते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, जिसके अंदर हमारे पास में तीन सेगमेंट है। एक सेगमेंट है जिसके अंदर हम बच्चों को मोटिवेट करते हैं, उसका नाम है नींव का निर्माण। एक सेगमेंट है रिश्तों का उपवन, जिसके अंदर हम रिश्तों को संभालते हैं। रिश्तों के अंदर क्या छोटी छोटी चीज़ें करने से बड़े अच्छे स्पीकरों के साथ में लोगों से संवाद कराते हैं, हस्बैंड वाइफ कपल परिवार सबको बुलाते हैं और रिश्तों के संदर्भ में बात करते हैं। और तीसरा एक हमारा कार्यक्रम होता है हौसलों की उड़ान, जिसके अंदर हम हमारे भावी पीढ़ी और युवाओं को जिनको आगे आना है या जो काम कर रहे हैं कहीं रुक रहे हैं उनको बूस्टअप की ज़रूरत है, हम उनको ये मदद करने की कोशिश करते हैं। और उसी श्रृंखला में आज हमारा प्रोग्राम रिश्तों का उपवन यहाँ सूरत में हो रहा है।
जी सर, आप इतनी जगह घूम के आए हो, कैसे कैसे रिश्ते देखने मिले, कैसे रिश्तों में दरार आ गई आ चुकी है?
ऐसा है कि बहुत पड़ताल करते हैं तो पता चलता है कि बहुत छोटी सी बातें होती है और ज़रा से अवेयरनेस की कमी के कारण, छोटी मोटी बातों के कारण, डेडिकेशन के कारण, लव और अफेक्शन के कारण रिश्ते दरकते जाते हैं। बहुत छोटी छोटी चीज़ें करने से, बहुत छोटी छोटी चीज़ें याद रखने से ये चीज़ें ठीक हो सकती है। कभी कभी हम लोग टाइम नहीं दे पाते हैं, कभी हम परवाह नहीं कर पाते हैं, इससे भी रिश्ते ख़राब हो जाते हैं। तो हमारे पास ये साइकोलॉजी के डॉक्टर है, ये इनका अपना बड़ा अध्ययन है, काफ़ी वर्षों से इस पे काम करते हैं। हम अलग अलग सब्जेक्ट पर अलग अलग मास्टर्स को अपने साथ लेके आते हैं, इस विषय पर उनके साथ में बातचीत करते हैं और उनको समझाते हैं कि रिश्ता टूटना, रिश्ता बिखरना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। यदि हम टास्क लें, यदि हम कोशिश करें तो ये चीज़ें ठीक हो सकती है।
जब आप इस कार्यक्रम रखते हो तो पब्लिक आपको क्या कहती है?
पब्लिक के आप ऑब्जर्वेशन देखेंगे, यदि आज आपके पास में टाइम हो, हम लोग हमारा कार्यक्रम समाप्त होता है जब हम तीन काम करते हैं। एक तो पब्लिक में से हम दो तीन जनों को ऑब्जर्वेशन के लिए बुलाते हैं, एक हम लोगों से लिखित के अंदर लेते हैं और उसके बाद में जो आयोजक होते हैं वो जो हमको लेटर लिखते हैं। और उसके बाद में आप देखें, मैं आपको जो लोग बोलते हैं, आप यदि उसको सुनोगे तो आप अभिभूत हो जाओगे कि कार्यक्रम कितना शानदार होता है। मैं आपको एक बहुत बात दावे और चैलेंज के साथ कहना चाहता हूँ, आज की तारीख में दो घंटा किसी को पिक्चर हॉल में बिठाना मुश्किल है और आप इस हमारे प्रोग्राम के अंदर सात घंटा तक आप देखेंगे कि यहीं पर रहते हैं। और आपको मज़े की बात बताऊँ, हम बीच में टी ब्रेक नहीं करते। कोई भी आदमी हमारा प्रोग्राम खत्म होने के बावजूद भी आप देखेंगे कि साढ़े छः बजे छः बजे हमारा प्रोग्राम खत्म होगा, कोई भी आदमी हॉल छोड़ के नहीं जाना चाहता। एक ऐसे माहौल के अंदर प्रोग्राम खत्म करते हैं, एक ऐसी अपनायत के साथ में प्रोग्राम खत्म करते हैं, लोगों को लगता है कि नहीं आज हमें ज़िंदगी के बड़े सॉल्यूशन मिल गए।